हेलो एवरीवन, तो आज हम एक बहुत ही प्यारा सा गीत पढ़ने वाले हैं जो कि एक लव ट्रायंगल पे बेस्ड है। मतलब होता है ना यार कि आपका दिल जिसे देख के धक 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 करता है वो इंसान तो किसी और से ही प्यार करता है। कुछ ऐसा ही होता है मालवा के राजा की बहन देवसेना के साथ भी, जिन्हें स्कंदगुप्त से प्यार हो जाता है। लेकिन स्कंदगुप्त के सपनों की रानी तो कोई और ही थी। और जब देवसेना जी स्कंदगुप्त के पास जाती हैं अपने प्यार की चिट्ठी लेकर और कहती हैं, क्या आप बनना चाहेंगे मेरे पिया? तो वो कहते हैं, देवी हम आपके जज्बातों की इज्जत करते हैं, लेकिन हम तो शादी करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ अपने सपनों की रानी विजया से ही करेंगे। और वो देवसेना के प्रपोजल को ठुकरा देते हैं। लेकिन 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 कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब इस बार स्कंदगुप्त अपने प्यार की चिट्ठी लेके अपने सपनों की रानी विजया के पास जाते हैं और कहते हैं,
मुझसे शादी करोगी, मुझसे शादी करो।
लेकिन वो तो उन्हें साफ-साफ मुंह में इनकार कर देती हैं। अब स्कंदगुप्त का ये छोटा सा दिल जो है वो टूट जाता है और इस टूटे दिल के साथ स्कंदगुप्त को ये एहसास होता है कि देवसेना उनसे कितना प्यार करती थी। और वो देवसेना के पास खुद जाते हैं और पूछते हैं, देवी क्या आप अब भी बनाना चाहेंगी हमको अपना पिया? और अपने दिल पे पत्थर रख के देवसेना जी स्कंदगुप्त को कहती हैं, नहीं। वैसे ना आप जिससे ज़िंदगी भर प्यार करते हो उसे ना बोलना आसान नहीं होता। और अपने इसी दुख को व्यक्त करने के लिए देवसेना जी ये गाना गाती हैं। अब देखो जी, ये जो गाना है ये बाबा अदब के ज़माने का है, तो इसमें लिरिक्स हो या ना हो, लेकिन मुश्किल शब्द इसमें भरे पड़े हैं। तो हमें उन सारे के सारे शब्दों का अर्थ देखना पड़ेगा इस पूरे के पूरे गाने को समराइज़ करने के लिए। अगर आप ऐसा सोचते हो तो आप बिल्कुल गलत हो। मैं इस video में आपको सिर्फ आसान आसान शब्दों का इस्तेमाल करते हुए पूरे के पूरे गाने को समराइज़ कर दूंगा, जिससे एग्ज़ाम में आपको मुश्किल शब्द याद करके ना जाने पड़े। तो यहाँ पे वेदना मतलब क्या होता है, मैंने कहा छोड़ दो। संचित मतलब क्या होता है, छोड़ दो। मधुकरी मतलब क्या होता है, छोड़ दो। अच्छा, हमें आ मतलब तो पता है, ये एक फीलिंग है, जब दर्द होता है तो ये निकलती है। तो देवसेना जी कहती हैं आ वेदना मिली विदाई, विदाई मतलब बिछड़ना। तो वो कहती हैं कि मुझे अपने प्यार से बिछड़कर, मतलब स्कंदगुप्त से बिछड़कर बहुत दर्द हो रहा है। मैंने भरमवश जीवन संचित मधुकारियों की भीख लुटाई। भरमवश मतलब भ्रम में रहकर। अब उन्हें किस बात का भ्रम था? उन्हें इस बात का भ्रम था कि एक दिन उन्हें स्कंदगुप्त मिल जाएंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो वो कहती हैं कि मैं इस भ्रम में थी कि मुझे एक दिन स्कंदगुप्त मिल जाएंगे, और इस भ्रम में रहकर मैंने मधुकारियों की भीख लुटाई। अच्छा, मधुकारियों मतलब क्या होता है? मैंने कहा मधुकारियों मतलब आपको नहीं पता और हमें मतलब जानना भी नहीं है। आपको मधु मतलब पता है? मधु मतलब शहद होता है।
मधुकरी मतलब क्या होना चाहिए? मतलब कोई ऐसा काम जिसे करने से स्वीट फीलिंग आए, मतलब आपके सपने, आपकी इच्छाएं। तो मधुकारियों मतलब हो जाएगा आपके सपने, आपकी इच्छाएं। तो मैंने इस भ्रम में रहकर कि मुझे एक दिन स्कंदगुप्त मिल जाएंगे, मैंने अपने सारे सपने, अपने सारे इच्छाएं भीख के कीमत पे लुटा दी, मतलब सबको बर्बाद कर दिया। तो ओवरऑल इस स्टैंजा का समरी होगा कि मुझे अपने प्यार से बिछड़कर बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है। मैं इस भ्रम में रहकर कि किसी दिन वो मुझे मिल जाएंगे, अपने जीवन की सारी इच्छाओं को भीख की कीमत पे लुटा दी। तो एक बार आप video पॉज करके खुद से कोशिश करो इस स्टैंजा की समरी समझने या बनाने की, क्योंकि एग्जाम में मैं आपके पास अवेलेबल नहीं होऊंगा। और फिर हम आगे अगले स्टैंजा में प्रोसीड करते हैं। तो अगले स्टैंजा में देवसेना जी कहती हैं, छल छल थे संध्या के श्रमकण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। मैंने कहा आपको छल छल मतलब नहीं पता, छोड़ो। श्रमकण मतलब नहीं पता, छोड़ो। आपको प्रतिक्षण मतलब नहीं पता, छोड़ो। आपको नीरवता मतलब नहीं पता, नहीं जानने की ज़रूरत है। आपको संध्या मतलब तो पता है, आपको संध्या मतलब तो पता है, आंसू मतलब तो पता है। तो यहाँ पे देखो देवसेना जी कहती हैं कि मेरे दुख से दुखी होके ये संध्या भी, मतलब ये शाम भी आंसू बहा रही है। मेरे दुख से दुखी होके ये संध्या भी आंसू बहा रही है। मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। अब देवसेना जी कौन सी यात्रा में थी? देवसेना जी अपनी लाइफ जर्नी में थी स्कंदगुप्त को पाने की। तो वो कहती हैं कि जीवन भर मैंने अपने प्यार का इंतजार किया, वो तो मिले नहीं, मिली क्या? मिली मुझे अनंत अंगड़ाई, मतलब इनफाइनाइट टाइम के लिए लोनलीनेस ही हाथ लगी, मतलब कि अकेलापन हाथ लगा। तो वो कहती हैं जीवन भर मैंने अपने प्यार का इंतजार किया, वो प्यार तो मिला नहीं, अब तो बस अकेलापन ही मेरे साथ है। अगेन एक बार आप video को पॉज करो और खुद से इसे समराइज करने की कोशिश करो। तो अगले स्टैंजा में देवसेना जी कहती हैं, श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन के तरु छाया में, पथिक उनिंदी ऋतु में किसने यह विहाग की तान उठाई। तो यहाँ पे विहाग मतलब क्या होता है, नहीं जानने की जरूरत है। उनिंदी मतलब भी हम नहीं जानेंगे, श्रमित मतलब भी नहीं जानेंगे। यहाँ पे वो कहती हैं कि श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, मधु मतलब तो हमें पता है ना, मधु मतलब होता है शहद, शहद स्वीट होता है। तो वो कहती हैं, और स्वप्न मतलब क्या होता है, सपना। तो वो कहती हैं मैंने एक मीठा मीठा सपना देखा है, मैंने एक स्वीट ड्रीम देखा है कि जिस प्रकार से गहरे जंगल में, विपिन मतलब होता है जंगल, और नहीं पता था तो ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, तरु छाया से समझ में आ जा रहा है। तो वो कहती हैं मैंने एक मीठा मीठा सपना देखा था, एक मीठा मीठा सपना देखा था मैंने कि जिस प्रकार से गहरे जंगल में, एक पेड़ की छाया में कोई पथिक, पथिक मतलब कोई यात्री, पथ में चलने वाला कोई यात्री, कोई यात्री सुस्ताता है, आराम करता है, उसी तरीके से मैं भी आपके साथ ये जीवन आराम से व्यतीत कर दूंगी। तो ये बहुत ही आसान था। इसे एक बार आप अगेन पॉज करो video और दोबारा समझने की कोशिश करो खुद से कि आप इसे एक्सप्लेन कर पा रहे हो या नहीं। तो अगले स्टैंजा में देवसेना जी कहती हैं, लगी सतिष्ठ दीढ़ थी सबकी, रही बचाए फिरती कब की, मेरी आशा आह बावली, तूने खो दी सकल कमाई। तो यहाँ पे दीढ़, कब की, सब की, सकल कमाई, ये सब का मतलब जानने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पे कुछ बहुत ही सिंपल चीज़ों का उस मतलब जानेंगे। लगी सतृष्ट, अब ये तृष्ट मतलब तो यार पता चल रहा है, शब्द से ही पता चल रहा है। और अगर आपने संस्कृत में वो कविता पढ़ी है, एक काका पिपासा अस्ति, तो वो वाली कविता में तृष्ट शब्द बहुत बार यूज हुआ था, तो आपको याद होगा। तृष्ट मतलब होता है प्यासा। तो देवसेना जी कहती हैं, लगी सतिष्ठ दीढ़ थी सबकी, मतलब मुझे सिर्फ और सिर्फ स्कंद गुप्त की ही प्यास थी। रही बचाए फिरती कब की, जिस प्यास को मैं जीवन भर बचाई फिरती रही, मेरी आशा आ बावली, तूने खो दी सकल कमाई। अब उनकी आशा क्या थी? उनकी आशा ये थी कि एक दिन उन्हें स्कंदगुप्त जरूर मिल जाएगा। और यहाँ पे वो बावली शब्द का भी इस्तेमाल कर रही हैं। तो वो कहती हैं, मैं पागलों जैसे ये आशा लगाए बैठी थी कि मुझे एक दिन स्कंदगुप्त जरूर मिल जाएंगे, लेकिन आज तो एक ही पल में मैंने वो सारी आशा, सारी प्यास सब एक बार में सब खो दिया। तो एक बार अगेन आप इसे रोको, video पॉज करो और समझने की कोशिश करो कि आप इसे एग्जाम में एक्सप्लेन कर पाओगे या नहीं, और नहीं कर पाओगे तो video रिवाइंड करो और दोबारा देखो। तो अगले स्टैंजा में देवसेना जी कहती हैं, चढ़कर मेरे जीवन रथ पर प्रलय चल रहा अपने पथ पर, मैंने निज दुर्बल पद बल पर उससे हारी होड़ लड़ाई। तो यहाँ पे देवसेना जी कहती हैं, चढ़कर मेरे जीवन रथ पर। अब जीवन रथ मतलब समझ में आ रहा है, मतलब कि जर्नी। तो वो कहती हैं मेरे स्कंदगुप्त को पाने के इस जर्नी में प्रलय साथ साथ चल रहा था, मतलब कि मुझे पता था कि अगर मैं अपने जीवन में जिससे प्यार करती हूँ अगर उसने मुझे मना कर दिया तो मेरी ज़िंदगी में प्रलय आ जाएगा, लेकिन मैंने अपने दुर्बल पद बल पर, मतलब कि मैंने अपने इस कमज़ोर पैरों के बल पर ये लड़ाई लड़ती रही और उससे देखो मैं हार भी गई। तो एक बार मैं आपको ओवरऑल एक्सप्लेनेशन बताता हूँ इस स्टेंजा का। तो देवसेना जी कहती हैं कि मुझे पता था कि मैं अपने जीवन में जिससे प्यार करती हूँ अगर उसने मुझे मना कर दिया तो मेरी ज़िंदगी में प्रलय आ जाएगा, लेकिन उस डर से मैं लड़ती रही और देखो आज उस प्रलय से मैं हार भी गई। अगले स्टेंजा में देवसेना जी कहती हैं, लौटा लो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हा हा खाती, विश्व ना संभलेगा यह मुझसे, इससे मन की लाज गवाई। तो ये स्टैंजा बहुत ही आसान है और इसमें मुझे दो शब्दों को छोड़ के कोई भी मुश्किल शब्द दिखते नहीं है, ये थाती और खाती। तो मैंने कहा इसे बाहर में जाने दो। आप ये देखो, वो कह रही हैं लौटा लो अपनी यह थाती।
अब देवसेना जी क्या लौटाने के लिए कह सकती हैं? उन्हें स्कंदगुप्त ने दिया क्या था? उन्हें स्कंदगुप्त ने प्रपोजल दिया था। वो कहते हैं कि क्या आप मुझसे शादी करेंगी? तो वो कहती हैं कि अपना ये प्रपोजल अपने पास ही रख लो, इसे लौटा लो, मेरी करुणा हा हा थाती। करुणा मतलब यार समझ में आ रहा है कि वो बात कर रही हैं अपने सेल्फ रिस्पेक्ट की, अपने सेल्फ स्टीम की। तो वो कहती हैं कि अब मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट ना मुझे मना कर रही है, अब ये कह रही बस हो गया, बहुत प्यार कर लिया, अब ये प्यार मोहब्बत मुझसे नहीं हो पाएगा, विश्व ना संभलेगा मुझसे। और वो कहती हैं ये दुनिया वाले मुझसे नहीं संभलेंगे। जब ये दुनिया वाले मुझसे कहेंगे कि स्कंदगुप्त को विजया ने मना कर दिया था ना, तभी तो वो तुम्हारे पास चले आए। तो एक बार मैं आपको पूरा का पूरा स्टैंजा री एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो देवसेना जी स्कंदगुप्त को कहती हैं कि आपने अपना ये जो प्रपोजल दिया है ना, उसे लौटा लो यार, इस प्यार मोहब्बत में मेरा दिल अब भर आया है, और अगर मैंने तुम्हारा ये प्यार का प्रपोजल एक्सेप्ट कर भी लिया तो इन दुनिया वालों को कैसे समझाऊंगी? जब वो बोलेंगे कि स्कंदगुप्त जी को तो विजया ने ठुकरा दिया था, तभी तो वो तुम्हारे पास चले आए। तो एक बार अगेन आप video को पॉज करो और इसे खुद से समझने की कोशिश करो। तो I hope आपको ये गाना बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। तो बस यार आज के लिए इस video में इतना ही, मिलते हैं अगली video में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।